नमस्कार, मैं राकेश और आप मुझे सुन रहे हो टैक्स JUNCTION पर। तो दोस्तों, थर्ड मई 2021 को Supreme Court ने school fees related important judgment pass किया था। Supreme Court ने अपना जजमेंट पास करते हुए बोला था कि कोई भी स्कूल मैनेजमेंट बच्चों ने फी नहीं भरी है, इसके कारण बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस या फिर ऑफलाइन क्लासेस अटेंड करने को मना नहीं करेंगे। बच्चों की शिक्षा जो है वो रोकी नहीं जाएगी, उनके parents ने फी नहीं भरी है तो। ऐसा जजमेंट Supreme Court ने बोला था। साथ ही साथ उन्होंने ऐसा बोला था कि अगर बच्चों की फी अगर आउटस्टैंडिंग है, बच्चों ने अगर फी नहीं भरी है, इंस्टॉलमेंट नहीं भरी है, तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि बच्चों ने जो एग्जामिनेशन दी है वो एग्जामिनेशन के रिजल्ट जो है स्कूल होल्ड पे रखे, बच्चों को रिजल्ट ही हाथ में ना दे, ऐसा स्कूल नहीं कर सकते। ये बात Supreme Court ने अपने जजमेंट में बोली थी। आगे Supreme Court ने ऐसा बोला था कि कोई भी पेरेंट या फिर कोई भी इंसान अगर स्कूल को रिक्वेस्ट करता है एनुअल फीस के लिए रिलेटेड, एनुअल फीस में कंसेशन मांगता है, तो सुप्री-, Supreme Court ने बोला था कि स्कूल मैनेजमेंट ने वो पेरेंट के रिक्वेस्ट जो है वो कंसिडर करनी चाहिए। हर केस अलग-अलग हो सकती है, इसीलिए हर केस को अलग-अलग तरीके से सिंपैथेटिकली कंसिडर करना चाहिए, ऐसी बात Supreme Court ने बोली थी। लेकिन Supreme Court ने और एक इम्पोर्टेंट मुद्दा बोला था कि parents जो है उनको सफिशिएंट टाइम दो कि वो फी भरे, एक ड्यू डेट दो और वो ड्यू डेट एक बार ख़त्म हो गई फिर आप उसमें आप स्टूडेंट के parents से पैसे वसूलो। parents को सफिशिएंट टाइम देने के लिए बात बोली गई थी, साथ ही साथ इंस्टॉलमेंट भरने के लिए बात बोली गई थी। तो इसी के कारण क्या हुआ था कि अब केस फिर से एक स्कूल ने, अ, सबमिट किया था Supreme Court में, उन्होंने फिर से केस फाइल किया था और उन्होंने ऐसा बोला था कि आपने ये बातें बोली थी, आपने ऐसा बोला था कि parents जो है उनको सफिशिएंट टाइम देना चाहिए। हमने ना बच्चों की रिजल्ट होल्ड पे रखे हैं, ना ही हमने उनके ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन क्लासेस पे हमने पाबंदी लगाई है। अब आप हमें बताओ कि अगर बच्चों के फी भरने की ड्यू डेट जो आपने बोली थी वो ड्यू डेट ऑलरेडी एक्सपायर हो गई है, तो फिर अब हम क्या करें? ये सवाल Supreme Court में पूछने के लिए एक केस पिटीशन Supreme Court में दाखिल हुआ था। तो Supreme Court ने ऐसा बोला है कि कुछ parents और कुछ वार्ड्स जो है वो अभी भी अरियर्स में रखे हैं और उन्होंने डिफॉल्ट किया है, तो अब स्कूल मैनेजमेंट के हाथ में है कि वो अब एक्शन लेने की तैयारी करे, मतलब parents के खिलाफ या फिर वार्ड्स के खिलाफ एक्शन ले कि जो फी नहीं भर रहे। स्कूल जो है वो अपनी फीस जो है, जो भी आउटस्टैंडिंग ड्यूज है, जो भी फीस है वो अब parents से वसूल सकते हैं। Supreme Court ने बोला है कि ड्यू डेट जो दी गई थी एक जजमेंट में वो अब एक्सपायर हो चुकी है, तो parents के खिलाफ एक्शन लेने का पूरा अधिकार schools को दिया गया है। अगर कोई भी पेरेंट अगर, अ, इंस्टॉल करना चाहता है, स्कूल मैनेजमेंट को कंसिडर करता है कि आप मेरी रिक्वेस्ट मान लो कि कोई भी पेरेंट को सच में तकलीफ है, ये महामारी के चलते उनका सच में इनकम ख़त्म हुआ है, तो वो केस में वो parents स्कूल को रिक्वेस्ट कर सकते, स्कूल वो रिक्वेस्ट कंसिडर कर सकते कंपैशनेटली। और इसी के बाद Supreme court बोले अब हमारे हाथ में कुछ भी यहाँ पे कहना सुनना बाकी नहीं रहा, तो parents जो अरियर्स में रखे हुए हैं फीस, वो फीस वसूलने का अधिकार अब schools को दिया गया है। अगर स्कूल मैनेजमेंट जो है वो उन्होंने लिया हुआ डिसीजन जो है किसी भी पेरेंट को अगर एक्सेप्टेबल नहीं है तो उनके हाथ में ऑप्शन है, parents के हाथ में ऑप्शन है कि वो आप अप्रोप्रिएट फोरम के सामने जाए, किसी भी अधिकारी के सामने जाए और आप बताएं अगर स्कूल ने आपसे कुछ ज़्यादा पैसे मांग लिए हैं या फिर जो भी स्कूल ने अमाउंट डिसाइड करी थी, परमिसिबल अमाउंट हमने जजमेंट में बोली थी उससे ज़्यादा पैसे मांगे हैं, तो फिर आप अप्रोप्रिएट फोरम के पास जा सकते हो। लेकिन रिकवरी प्रोसेस जो है वो कायदे से होने वाली है, अकॉर्डिंग टू लॉ होने वाली है। और तीन मई को जो जजमेंट दिया गया था और साथ ही साथ जो भी कनेक्टेड केसेस है वो Supreme court ने अब रद्द कर लिए। मतलब Supreme court ने पूरी पावर दी है schools को कि आप parents से पैसे वसूल सकते हो, लेकिन आपको लीगली पैसे वसूलने हैं, कोई भी अप्रोप्रिएट एक्शन आप ले सकते हो। Supreme court ने बोला है अब हमें कहने के लिए कुछ नहीं बचा है, जो ड्यू डेट देनी थी वो ड्यू डेट दे दी थी, अब तारीख हो गई है, अब parents का फर्ज है फी भरना। अगर कोई parents चाहे तो स्कूल को रिक्वेस्ट कर सकता है, स्कूल ने वो रिक्वेस्ट मान ली तो बात अलग है। लेकिन अगर किसी पेरेंट को लगता है कि पैसे जो है ज़्यादा मांग रहा है स्कूल, जो जजमेंट दिया था Supreme court ने तीन मई को उससे ज़्यादा मांग रहा है, तो फिर parents का अधिकार है कि अप्रोप्रिएट फोरम के पास जाके आप वहाँ पे स्कूल की शिकायत कर सकते हो। तो Supreme court ने क्लियर बात बोली है कि सारे अधिकार आप schools को दे दिए हैं, schools को बोला है कि आप पैसे जो है वो वसूल सकते हो। तो आपकी इस बारे में क्या राय है हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप अपना ख्याल रखिएगा। अगर आप काम के लिए बाहर निकल रहे हो तो आप अपने आप को सैनिटाइज ज़रूर करिएगा। Take care, have a nice day.